दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में पंचायत चुनाव का नामांकन शुल्क तय, मुखिया और सरपंच के लिए देना होगा हजार रुपये। जी हां, बिहार में पंचायत चुनाव में अलग अलग पदों के लिए अलग अलग नामांकन शुल्क तय किया गया है। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में कुल छह पदों के लिए वोटिंग होगी। इस चुनाव में नामांकन करने वाले प्रत्याशियों के लिए ढाई सौ रुपये से लेकर दो हजार रुपये तक नामांकन शुल्क तय किया गया है। साथ ही चुनाव के दौरान किन किन नियमों का पालन करना होगा, इसको लेकर भी गाइडलाइन जारी की गई है। राज्य चुनाव आयोग ने बिहार पंचायत चुनाव में लड़ने वाले उम्मीदवारों के नामांकन शुल्क का निर्धारण चुनाव आयोग ने कर दिया है। मुखिया, सरपंच और पंचायत समिति सदस्य के लिए एक हजार रुपये नामांकन शुल्क निर्धारित किया गया है। पंच और वार्ड सदस्य के लिए ढाई सौ ढाई सौ रुपये शुल्क लगेगा, जबकि जिला परिषद सदस्य के लिए दो हजार रुपये नामांकन शुल्क निर्धारित किया गया है। चुनाव के दौरान किन किन नियमों का पालन करना होगा, इसको लेकर भी गाइडलाइन जारी की गई है। आरक्षित सीटों पर नामांकन के लिए सक्षम पदाधिकारियों द्वारा जारी किया गया जाति प्रमाण पत्र, नाम निर्देशन पत्र के साथ संलग्न करना अनिवार्य होगा। पंचायत चुनाव के दौरान उम्मीदवार चुनाव कार्यालय खोल सकेंगे। साथ ही पंचायत निर्वाचन चुनाव के लिए अभ्यर्थी अपने आवास और कार्यालय पर प्रचार वाहन या चुनाव प्रचार करने के लिए पोस्टर, बैनर आदि का उपयोग कर सकते हैं। अभ्यर्थी चुनाव प्रचार के लिए अपना कार्यालय खोल सकते हैं, लेकिन इसकी सूचना वे निर्वाचित पदाधिकारी को देंगे कि चुनाव कार्यालय किस स्थान पर खोला गया है। अगली बड़ी खबर, बिना मास्क वोट देने गए तो होगा जुर्माना, शरीर का तापमान अधिक होने पर मिलेगा टोकन। जी हाँ, बिहार में पंचायत चुनाव के दौरान कोरोना के संक्रमण से बचाव के लिए राज्य निर्वाचन आयोग पुख्ता इंतजाम कर रहा है। चुनाव ड्यूटी वाले अधिकारियों, कर्मियों, प्रत्याशियों के साथ मतदाताओं को संक्रमण से सुरक्षा के लिए विशेष एहतियात बरतने की हिदायत दी गई है। बिना मास्क के अगर कोई भी वोट देने आएगा तो उसे पचास रुपये जुर्माना देना होगा। मतदान केंद्रों पर आयोग की ओर से भी मास्क का प्रबंध रहेगा। इसके बाद भी अगर कोई निर्देशों का उल्लंघन करता है तो फिर आपदा प्रबंधन अधिनियम और भारतीय दंड संहिता के साथ कानूनी कार्रवाई करेगा। इसके अलावा निर्वाचन आयोग का निर्देश है कि मतदान केंद्रों पर मतदाताओं की थर्मल स्क्रीनिंग की व्यवस्था रहेगी। उनके शरीर का तापमान निर्धारित मानक से अधिक पाए जाने पर उन्हें पूर्व से प्रिंटेड टोकन नंबर दिया जाएगा। ऐसे मतदाताओं से अंतिम घंटे में मतदान कराया जाएगा।
बड़ी खबर, कोरोना की तीसरी लहर से निपटने के लिए मोदी सरकार ने तेईस हजार करोड़ के पैकेज का किया ऐलान। जी हां, कोरोना की दूसरी लहर की चुनौतियों से सीख लेते हुए सरकार तीसरी लहर से निपटने की तैयारी में जुट गया है। इसके लिए कैबिनेट ने तेईस हजार करोड़ रुपए के नए पैकेज को मंजूरी दी है। इनमें से पंद्रह हजार करोड़ रुपए केंद्र और आठ हजार एक सौ तेईस करोड़ रुपए राज्य सरकारें मुहैया कराएगी। नवनियुक्त स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने गुरुवार को बताया कि इस पैकेज को अगले नौ महीने के भीतर यानी अगले मार्च तक अमली जामा पहना दिया जाएगा। इसके पिछले साल मार्च में पंद्रह हजार करोड़ रुपए का पैकेज दिया गया था। स्वास्थ्य मंत्री ने पैकेज की जानकारी देते हुए कहा कि इसके तहत जिला स्तर पर ऑक्सीजन व जरूरी दवाइयों की आपूर्ति और स्टोरेज से लेकर पर्याप्त संख्या में बिस्तरों की संख्या के बढ़ाने का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा तीसरी लहर में बच्चों के अधिक संख्या में प्रभावित होने की आशंका को देखते हुए सभी जिलों में बत्तीस वार्ड के निर्माण के साथ ही ऐसे हाइब्रिड आईसीयू बेड का निर्माण किया जाएगा, जिनका इस्तेमाल जरूरत पड़ने पर बच्चे और बड़े दोनों कर सकते हैं। बड़ी खबर, गन्ना किसानों के नुकसान की भी भरपाई करेगी सरकार, कृषि विभाग करेगा आकलन। जी हां, राज्य में अब गन्ना किसानों को भी इनपुट अनुदान मिलेगा। खास बात यह है कि आपदा की स्थिति में इस फसल का नुकसान आकलन भी कृषि विभाग करेगा, साथ ही नुकसान होने पर अनुदान की व्यवस्था भी करेगा। गन्ना की खेती भी गन्ना उद्योग विभाग से नियंत्रित होती है। सरकार के इस फैसले से तीन लाख हेक्टेयर में गन्ना की खेती करने वाले लाखों किसानों को बड़ी राहत मिलेगी। कृषि सचिव डॉक्टर एन श्रवण कुमार ने गुरुवार को यह आदेश जारी किया है। उन्होंने कहा कि सभी कृषि पदाधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि बाढ़, सूखा, असामयिक वर्षापात एवं अन्य प्राकृतिक आपदाओं से फसल क्षति के आकलन जब जब हो तो गन्ना की फसल की क्षति का भी आकलन अवश्य किया जाए। इससे गन्ना उत्पादक किसानों को भी नियम अनुसार कृषि इनपुट अनुदान का लाभ दिया जा सकेगा। बिहार में मोतिहारी और दरभंगा समेत कई जिलों में बाढ़ की स्थिति गंभीर, सड़कों पर चार फीट तक पानी भरा। जी हां, बिहार के कई जिलों में बाढ़ की स्थिति गंभीर होती जा रही है। मोतिहारी और दरभंगा में बाढ़ ने विकराल रूप धारण कर लिया है। कई सड़कें पानी में डूब गई है, इनसे आवागमन पूरी तरह ठप हो गया है। कुछ सड़कों पर पानी तीन से चार फीट ऊपर तक बह रहा है। मोतिहारी के बारह प्रखंड के करीब छह लाख आबादी बाढ़ से प्रभावित है। वहीं मोतिहारी नगर निगम के दस वार्ड बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। जिले के तेतरिया व महसी ब्लॉक बाढ़ की चपेट में आने से प्रखंड मुख्यालय से सड़क संपर्क भी भंग हो गया है। सुगौली में जलस्तर की कमी के बावजूद बाढ़ की स्थिति बनी हुई है। वहीं डुमरिया घाट व गंडक चटिया में जलस्तर में गिरावट दर्ज की गई है। लाल बेगिया सिकरहना व लाल बेगिया गुआबरी की में बूढ़ी गंडक नदी के जलस्तर में गिरावट आई है।
अहिलोरिया में बूढ़ी गंडक नदी का जलस्तर स्थिर बना हुआ है। दरभंगा में केवटी प्रखंड में अधवारा समूह की नदियों के जलस्तर में वृद्धि होने से कई सड़कों पर आवागमन ठप हो गया है। प्रखंड के असारा कोठिया, असारा जेठियाई, ननोरा मोहम्मदपुर तथा किरमा असारा मार्ग पर पानी बहने से आवागमन बाधित हो गया है। अगली बड़ी खबर, मसान नदी का बढ़ा जलस्तर, दो गांवों में घुसा बाढ़ का पानी, लोगों की बड़ी परेशानी। जी हां, लगातार हो रही बारिश से मसान नदी के जलस्तर में वृद्धि हो रही है। मसान नदी ने अपना रौद्र रूप दिखाना शुरू कर दिया है। रामनगर के बगई पंचायत में बाढ़ का पानी प्रवेश कर चुका है, जिसके कारण बलुआ बंगली टोला और बकहारा गांव पूरी तरह से बाढ़ के पानी से घिरा हुआ है। कई घरों में भी बाढ़ का पानी घुस गया है, जिससे यहाँ की स्थिति काफ़ी भयावह हो गई है। अचानक मसान नदी के जलस्तर के बढ़ने से लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। घर में पानी घुसता देख लोग सुरक्षित स्थानों पर घर का सामान ले जाने में जुटे हैं। गांव के कई घरों में बाढ़ का पानी घुस गया है। वहीं बाढ़ के कारण गांव के रास्ते भी बंद हो गए हैं। बड़ी खबर, बिहार के कश्मीर कहे जाने वाले ककोलत जलप्रपात में आई अचानक बाढ़, बाल बाल बचे पर्यटक। जी हां, बिहार में गोविंदपुर प्रखंड क्षेत्र के मशहूर पर्यटक स्थल बिहार के कश्मीर कहे जाने वाले ककोलत जलप्रपात में गुरुवार को अचानक भीषण बाढ़ आ गई। इसकी वजह से दर्जनों की संख्या में सैलानी घंटों वहां फंसे रहे। सभी सैलानियों को केयर टेक यमुना पासवान एवं उनके सहयोगी द्वारा सुरक्षित बाहर निकाला गया। बताया जाता है कि ककोलत में भीषण बाढ़ आने से मुख्य धारा के समीप ऊपरी स्थल का भाग पूर्ण रूप से पानी से ढक गया है। साथ ही निचले हिस्से का बत्तीस सीढ़ी पानी में डूब गया है। यहाँ तक कि परिसर स्थित मंदिर और ड्रेसिंग रूम का कुछ हिस्सा भी पानी में डूब गया है। इस अवस्था में सैलानियों को बाहर निकालना काफ़ी मुश्किल हो गया था। बाढ़ के बढ़ते पानी का असर, बिहार के कई शहरों से खुलने वाली ट्रेनों के मार्ग में किया गया परिवर्तन। जी हां, पूर्व मध्य रेलवे के सगौली मझौली स्टेशन के मध्य रेल पुल संख्या 248 पर पानी के बढ़ते स्तर को देखते हुए सगौली नरकटियागंज रेलखंड पर यातायात बाधित होने के कारण गाड़ियों का मार्ग परिवर्तन किया गया है। पूर्वोत्तर रेलवे द्वारा दी गई सूचना के अनुसार मुजफ्फरपुर से 9 जुलाई 2021 को प्रस्थान करने वाली ट्रेन संख्या जीरो दो पाँच पाँच सात मुजफ्फरपुर आनंद विहार टर्मिनल विशेष गाड़ी अपने निर्धारित मार्ग मुजफ्फरपुर नरकटियागंज पनियहवा गोरखपुर के स्थान पर परिवर्तित मार्ग मुजफ्फरपुर छपरा गोरखपुर के रास्ते चलाई जाएगी, जबकि रक्सौल से 9 जुलाई 2021 को प्रस्थान करने वाली जीरो पाँच दो सात तीन रक्सौल आनंद विहार टर्मिनल विशेष गाड़ी अपने निर्धारित मार्ग रक्सौल सगौली बेतिया नरकटियागंज के स्थान पर परिवर्तित मार्ग रक्सौल सिकटा नरकटियागंज के रास्ते चलाई जाएगी। इसी प्रकार मुजफ्फरपुर से 9 जुलाई 2021 को प्रस्थान करने वाली ट्रेन संख्या जीरो चार जीरो पाँच नौ मुजफ्फरपुर आनंद विहार टर्मिनल गाड़ी अपने निर्धारित मार्ग मुजफ्फरपुर, नरकटियागंज, पनियावा, गोरखपुर के स्थान पर परिवर्तित मार्ग मुजफ्फरपुर, छपरा, गोरखपुर के रास्ते चलाई जाएगी, जबकि बरौनी से 9 जुलाई 2021 को प्रस्थान करने वाली ट्रेन संख्या जीरो नौ जीरो चार zero Barauni Bandra terminal special गाड़ी अपने निर्धारित मार्ग मुजफ्फरपुर, नरकटियागंज, पनियावा के स्थान पर परिवर्तित मार्ग मुजफ्फरपुर, छपरा, गोरखपुर के रास्ते चलाई जाएगी। बड़ी खबर, पटना, सारण और चंपारण सहित आठ जिलों में हो सकती है मूसलाधार बारिश, मौसम विभाग का येलो अलर्ट जारी। जी हां, बिहार में उमस भरी गर्मी के बाद अब बारिश और वज्रपात का अलर्ट जारी किया गया है। राज्य के उत्तर और दक्षिणी इलाके में अब से अगले 24 घंटे तक बारिश हो सकती है। बिहार में प्रचंड मानसून की एंट्री के बाद से लगातार रुक रुक कर बारिश हो रही है। वहीं राज्य में कई नदियां अब भी उफान पर है। मौसम केंद्र पटना की ओर से जारी नोटिफिकेशन में कहा गया है कि बिहार के पटना, सारण, नालंदा, जहानाबाद, अरवल, पश्चिमी चंपारण और भोजपुर के कुछ हिस्सों में मूसलाधार बारिश हो सकती है। बड़ी खबर, राज्य में लोगो बनाए और पचास हजार रुपये इनाम पाए, पटना मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने शुरू किया प्रतियोगिता। जी हां, मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने पटना मेट्रो का आकर्षक लोगो बनाने के लिए डिजाइन प्रतियोगिता शुरू किया है। पटना मेट्रो रेल कॉरपोरेशन आकर्षक लोगो बनाने के लिए पचास हजार रुपये तक का इनाम देगा। इसको लेकर पटना मेट्रो ने राज्यवासियों से बेहतरीन लोगो बनाकर आकर्षक पुरस्कार जीतने के लिए अपने रचनात्मक में रंग भरने की अपील की है। आपको बता दें कि पटना मेट्रो रेल कॉरपोरेशन की ओर से आयोजित प्रतियोगिता में प्रथम विजेता को पुरस्कार स्वरूप पचास हजार रुपये, द्वितीय विजेता को पच्चीस हजार रुपये और तृतीय विजेता को ग्यारह हजार रुपये नकद दिए जाएंगे। सत्ताईस जुलाई तक कोई भी व्यक्ति इस प्रतियोगिता में भाग ले सकता है। प्रतियोगिता को लोग डिजाइन की प्रविष्टि जेपीईजी या पीडीएफ फॉर्मेट में पटना मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के email ID mail dot P M R C L at the rate Gmail dot com पर भेजनी है। विजेताओं का चयन रचनात्मक मौलिकता, तकनीकी उत्कृष्ट, सादगी, कलात्मक योग्यता और दृश्य प्रभाव के तथ्यों के आधार पर किया जाएगा। विजेता का चयन करने के लिए Patna metro rail corporation limited का निर्णय ही अंतिम रूप से मान्य होगा। बड़ी खबर, केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह ने संभाला इस्पात मंत्रालय का कार्यभार। जी हां, बुधवार को केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल किए गए जेडीयू अध्यक्ष आरसीपी सिंह ने कल केंद्रीय मंत्री के तौर पर इस्पात मंत्रालय का कार्यभार संभाल लिया है। आरसीपी सिंह तकरीबन 11 बजे अपने मंत्रालय पहुंचे और वहां कामकाज संभाल लिया। मंत्रालय का कार्यभार संभालने के बाद आरसीपी सिंह ने कहा कि उनकी प्राथमिकता प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में तय किए गए लक्ष्य को हासिल करना है। कैसे देश विकास के रास्ते पर आगे बढ़े, यह प्रयास होगा।
अगली बड़ी खबर, गिरिराज सिंह को काम का मिला फिर से इनाम, अब ग्रामीण विकास मंत्रालय का जिम्मा। जी हाँ, बिहार बीजेपी के फायर ब्रांड नेता के तौर पर केंद्र के राजनीति में गए गिरिराज सिंह को एक बार फिर मोदी मंत्रिमंडल में काम करने का इनाम मिला है। साल 2019 में राज्य मंत्री से केंद्रीय मंत्री बनाए गए गिरिराज सिंह को अब पहले से ज्यादा बड़ा मंत्रालय दिया गया है। गिरिराज सिंह अब तक मत्स्य एवं पशुपालन विभाग की जवाबदेही संभाल रहे थे, लेकिन अब उन्हें ग्रामीण विकास मंत्रालय का जिम्मा दिया गया है। बड़ी खबर, तेज प्रताप यादव ने शुरू किया नया बिजनेस, लालू राबड़ी ब्रांड की बेच रहे हैं अगरबत्ती। जी हां, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और सूबे के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री तेज प्रताप यादव एक बार फिर चर्चा में है। हमेशा सुर्खियों में छाए रहने वाले तेज प्रताप एक नया बिजनेस शुरू किया है। तेज प्रताप लालू राबड़ी ब्रांड की अगरबत्ती बेच रहे हैं। पटना और दानापुर के लालू कटाल में इस अगरबत्ती को तैयार किया जा रहा है। तेज प्रताप यादव ने इस बार जो किया है उसकी काफ़ी तारीफ हो रही है। दरअसल राजद विधायक तेज प्रताप यादव फूलों से अगरबत्ती बना रहे हैं। लालू राबड़ी ब्रांड की यह अगरबत्ती मंदिरों में चढ़े फूलों से तैयार की जा रही है। मंदिरों में चढ़ाए गए फूलों को एकत्र कर उनसे अगरबत्ती बनाई जाती है। बड़ी खबर, राज्य में जनता दरबार के लिए पंजीयन शुरू, जेके डी एम एम ऐप से भी कर सकेंगे आवेदन। बिहार में फिर से जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम 12 जुलाई से शुरू होने जा रहा है। यह कार्यक्रम प्रत्येक महीने के पहले, दूसरे और तीसरे सोमवार को सुबह 11 बजे से मुख्यमंत्री सचिवालय के संवाद कक्ष में होगा। इस बार के पहले जनता दरबार में मुख्यमंत्री स्वास्थ्य, शिक्षा, कल्याण, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, श्रम संसाधन, सामान्य प्रशासन, कला सांस्कृतिक एवं वित्त विभाग से संबंधित शिकायत सुनेंगे। इसमें शामिल होने के लिए कोई भी व्यक्ति मोबाइल ऐप जेके डी एम एम के माध्यम से भी किसी समस्या या शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। इस ऐप को जेके डी एम की वेबसाइट से डाउनलोड किया जा सकता है। आवेदन करने के लिए संबंधित लोगों को आधार संख्या और मोबाइल नंबर देना होगा। बड़ी खबर, राज्य में ऑड इवन रोल नंबर से स्कूल आएंगे विद्यार्थी। जी हाँ, राज्य में दसवीं से ऊपर के स्कूल तो खुलेंगे, लेकिन ना तो असेंबली होगी और ना ही लंच का एक समय रखा जाएगा। एक कक्षा में एक साथ दस विद्यार्थी से अधिक नहीं बैठेंगे। विद्यार्थियों के बीच छः फीट की दूरी कक्षा में रखी जाएगी। स्कूल में विद्यार्थियों के बीच दूरी रखी जाए, इसके लिए ऑड इवन रोल नंबर के अनुसार छात्र बुलाए जाएंगे। स्कूल खुलने के समय सारे मुख्य द्वार खोल दिए जाएंगे, तो वहीं छुट्टी के समय अलग अलग गेट से विद्यार्थी स्कूल से बाहर आएंगे। ये सारी व्यवस्था स्कूलों द्वारा की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार शिक्षा विभाग द्वारा 12 जुलाई से स्कूल खोलने की घोषणा की गई है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि जनता दरबार जनता के लिए किस तरह फायदेमंद साबित होगा। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।